टीम है वो अंदर।
रतीश लखनऊ सी एम हाउस से सीधा हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे अपडेट ले लेते हैं राजधानी में क्या चल रहा है इस वक्त। रतीश, बताएं राजधानी में कैसी हलचल, क्या चल रहा है?
बिल्कुल, देखिए, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आवास के बाहर मौजूद हैं और यहां पर रात देर रात तक मीटिंग चली है और उसके बाद अधिकारियों को प्रयागराज भेजा गया है। अभी फिलहाल की जो खबर है वो ये है कि मुख्यमंत्री लगातार इस बात पर नज़र बनाए हुए हैं कि आज जो घटनाक्रम होने वाले हैं, रात भर तमाम प्रदेश के तमाम जगहों से वो मॉनिटरिंग करते रहे, बातचीत करते रहे तमाम अधिकारियों से, कहीं किसी तरीके की अनरेस्ट की सूचना तो नहीं आ रही है या किस जिस तरीके के हंगामे और भीड़ जुटने की सूचना आ रही थी उसके बारे में पूरी इत्तला लेते रहे हैं और लगातार निगाह बनाए हुए हैं, क्योंकि मामला इतना ज़्यादा संवेदनशील है और शहर और पूरे प्रदेश में माहौल कहीं ना बिगड़ने दिया जाए, इसलिए पुलिस प्रशासन के सभी अधिकारियों को पुलिस अधिकारियों को सड़क पर उतारने उतरने के निर्देश दिए गए थे। और उसके बाद ये सी एम आवास के बाहर की तस्वीरें हैं। आमतौर पर इतनी सिक्योरिटी सी एम आवास के बाहर रहती है और उतनी ही सिक्योरिटी हमको देखने को मिल रही है, लेकिन अंदर सी एम आवास के अंदर काफ़ी ज़्यादा गर्म गहमा गर्मी गहमी है और गहमा गहमी इस बात को लेकर है कि जो आज इंसिडेंट्स होने वाले हैं, अतीक और अशरफ का जो पोस्टमार्टम होने वाला है और इलाहाबाद में जो तमाम घटनाएँ होने वाली हैं, साथ ही प्रदेश की राजनीति और देश की राजनीति में जो तमाम सियासी हैं, दल सियासी दिग्गज हैं, वो जो शब्द बाण छोड़ेंगे, कटाक्ष करेंगे, उन पर भी निगाह रहेगी। लेकिन अभी का सबसे पहला जो अपडेट है वो यही है कि मुख्यमंत्री लगातार अपने अधिकारियों को, जिनको प्रयागराज भेजा गया है, चाहे वो प्रमुख सचिव गृह हों, डी जी पी हों, D G special law and order हों, उन सभी से लगातार संपर्क में हैं और संपर्क बना करके स्थितियों को काबू में करने की और नियंत्रण नियंत्रित रखने की जो बात है वो निर्देश लगातार उनको दिए जा रहे हैं। जी।
बिल्कुल रतीश, और हम भी लगातार इस बात का जिक्र कर रहे हैं, अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि मुख्यमंत्री की तरफ से खुद मॉनिटरिंग की जा रही है, लगातार वो खुद इस पूरी स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं। रतीश, मैं वापस लौटूंगी आपके पास। विनेश जी, सवाल एक ये भी है कि अब अतीक और अशरफ के जो अंतिम संस्कार की रस्में होती हैं वो कौन पूरा करेगा, क्योंकि परिवार के ज्यादातर सदस्य तो जेल में बंद हैं, शाइस्ता परवीन फरार हैं, सामने नहीं आई हैं अब तक, तो ये अंतिम संस्कार की रस्में आखिर करेगा कौन?
देखिए, अंतिम संस्कार की जो रस्में हैं वो ये माना जा रहा है कि जो अतीक का के मौसा हैं, फूफा हैं और जो उनके नाना का परिवार है वो इस अंतिम संस्कार में शामिल होगा। फूफा, मौसा और नाना का परिवार जो है वो शामिल होगा अंतिम संस्कार में। और वो जो पूरी तरीके से जो रिचुअल्स होता है, जो धार्मिक रिचुअल्स है, सरकार पूरी तरीके से धार्मिक जो रिचुअल्स है उसका पालन करते हुए दफनाएगी अशरफ और अतीक के शव को। और जो फूफा मामा नाना का परिवार और मौसा का परिवार जो अतीक और अशरफ के हैं, वो इस पूरे मामले में, मैं यही खबर आपको लिख रहा था और दे रहा था, तब तक आपने ये सवाल भी किया कि आखिर वो वो उस पूरे शव को कौन लेगा। खबर एक और भी नहीं आ रही है कि तीनों हत्यारों से जो पूछताछ करने वाली क्राइम ब्रांच की जो टीम है उसने बांदा, हमीरपुर और कासगंज के पुलिस कप्तानों से आरोपियों के बैकग्राउंड और क्रिमिनल रिकॉर्ड्स की जानकारी मांगी है। यानी जो तीनों जो अपराधी हैं उनसे रिकॉर्ड मांगी गई है कि उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड क्या है अपने अपने ज़िले में, हमीरपुर में, कासगंज में और बांदा में वो किस तरफ से क्राइम, किस तरह के क्राइम करते हैं। और एक खबर मैं आपको और दे दूं कि तीनों हत्यारों की निशानदेही पर प्रयागराज के कई इलाकों में छापेमारी की जा रही है। धूमनगंज, करेली, अल्लाहपुर, सिविल लाइन के कई इलाकों में छापेमारी चल रही है। छापेमारी इस लिहाज से की जा रही की जा रही है कि आखिर ये हत्यारे यहाँ आकर कहाँ पनाह लिए थे, कहाँ छुपे थे। और एक खबर और आ रही है कि यहाँ पर वो स्टूडेंट के वेश में, माने यानी छात्र बनकर, चूंकि प्रयागराज में बहुत सारी कोचिंग इंस्टीट्यूट है, कोचिंग इंस्टीट्यूट में उन्होंने, एक खबर यह है कि कोचिंग इंस्टीट्यूट में आकर जो पूछताछ में उन्होंने एडमिशन लिया था। कोचिंग इंस्टीट्यूट का नाम अभी चूंकि पुलिस आ, उसका खुलासा नहीं कर रही है। वो पिछले तीन महीने से लगभग तीन महीने से माफ़ कीजिएगा, जो एक खबर और आ रही है, एक बड़ी खबर ये आ रही है कि रात में ही जो अतीक है और अशरफ का शव पोस्ट पोस्टमार्टम हाउस पहुंच चुका है। जी हाँ, और पोस्टमार्टम हाउस में अभी खबर आ रही है कि जो प्रयागराज के जिलाधिकारी हैं और जो पुलिस कमिश्नर हैं रमेश शर्मा, वो पोस्टमार्टम हाउस पहुंच चुके हैं। अतीक अशरफ का जो जहां शव रखा है, पोस्टमार्टम की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और उसके नाना का परिवार, फूफा और मौसा का परिवार इसके अंतिम रिचुअल्स में शामिल होगा।
जी
तो ये जो जो खबर है कि ये जो तीनों।
ठीक, विनेश जी, आप पोस्टमार्टम हाउस से जुड़ी जो खबर दे रहे हैं, नवीन से एक बार मैं उसका अपडेट ले लेती हूँ, फिर से आपके पास आती हूँ। नवीन वहीं पर है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।